हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे बेसन और दही से बना हुआ बहुत ही हल्का फुल्का और हेल्दी नाश्ता, जिसका टेस्ट खांडवी से मिलता जुलता ही होता है, जो Gujarat की फेमस ब्रेकफास्ट रेसिपी है। अगर आप चाहें तो एक ही घोल से खांडवी और patodi दोनों तैयार कर सकते हैं। एकदम कम ऑयल में झटपट से बनने वाली ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होती है। आपने कभी ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर से ट्राई करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में आधा कप दही लेंगे। दही खट्टा और ठीक होना चाहिए। ये रेसिपी में आप बटर मिल्क यानी कि छाछ का भी यूज़ कर सकते हैं। दही को पहले विस्क करके स्मूथ कर लेना है। अभी इसमें एक कप बेसन डालेंगे। पतला वाला बेसन ही यूज़ करना है और इसमें लम्प्स ना रहे इस तरह से विस्क करके मिक्स कर लेंगे। इधर मैंने आधा कप दही लिया है तो उसके सामने एक कप बेसन लिया है। अब मैं आधा कप पानी ग्रेजुअली ऐड करूंगी। एक साथ में नहीं ऐड करेंगे, नहीं तो लम्प्स रह जाएंगे और हमें स्मूथ बैटर नहीं मिलेगा। तो इस तरह से मैं टोटल दो कप पानी यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर आधा कप दही और दो कप पानी हम ऐड करेंगे। अगर आप छाछ का यूज़ कर रहे हैं तो एक कप बेसन के सामने ढाई कप छाछ का यूज़ करना है। तो जिस तरह से आप खांडवी बनाते हो उसी तरह से हमें बैटर बनाना है। तो मैंने यहाँ पे स्मूथ बैटर रेडी कर लिया है, एकदम लम्प्स फ्री तैयार किया है। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक चौथाई चम्मच हींग ऐड करेंगे और एक से डेढ़ टीस्पून या तो फिर स्वाद के अनुसार नमक ऐड करें। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से ताकि मसालों में भी कोई लम्प्स ना रहे। अब इसमें एक टीस्पून अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट डालेंगे। स्पाइस लेवल आप आपके अकॉर्डिंग ऐड करें। मिक्स कर लेंगे। अगर ये स्टेज पर आपको बैटर में कोई भी लम्प्स दिखाई दे तो आप ब्लेंडर या तो फिर मिक्सी का भी यूज़ कर सकते हैं। जिसमें हम patodi को सेट करेंगे वो बर्तन को हम पहले से ही ग्रीस करके रख देंगे। तो कोई भी किनारे वाली प्लेट ले ले और तेल से ग्रीस कर लेंगे, क्योंकि जैसे ही बैटर पक जाएगा तुरंत ही सेट करना होता है, तो पहले से ही ग्रीस करके रखें। अब एक हैवी बॉटम वाला पैन ले लेंगे। गैस की फ्लेम को अभी तक मैंने ऑन नहीं किया है। बैटर पूरा डाल दे और एक बार चलाने के बाद गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। मीडियम फ्लेम पर लगातार उसे चलाते रहेंगे, इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। अगर हमने छोड़ दिया तो बेसन तले पे लगेगा और लम्प्स क्रिएट हो जाएगा। धीरे धीरे आप देखेंगे तो बैटर जो है वो गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो बस उसे कंटिन्यूअस चलाते रहेंगे। बैटर अब गाढ़ा हो रहा है। लम्प्स को हम स्पैचुला की हेल्प से ब्रेक करते जाएंगे और चलाते रहेंगे। अब बैटर को तो हम यहाँ पे पका रहे हैं, पर टाइमिंग फिक्स नहीं रहती, क्योंकि किस फ्लेम पर आप पका रहे हैं और कितनी क्वांटिटी में आपने बेसन लिया है और पानी कितना डाला है इसके ऊपर डिपेंड रहता है। तो इसके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन वही है कि आप बैटर की कंसिस्टेंसी चेक कर ले। तो जब ये चम्मच से गिराओगे तो उसे गिरने में थोड़ा टाइम लगेगा और साथ ही में ये बैटर को एक प्लेट में पतला स्प्रेड कर ले। जिस तरह हम खांडवी के बैटर को चेक करते हैं सेम वे से। अब बैटर जो है थोड़ा ठंडा हो गया है तो उठा के चेक कर लेते हैं। जैसे हम खांडवी रोल करते हैं वैसे ही ये रोल हो रहा है, बिल्कुल ना तो प्लेट पे चिपक रहा है ना ही तो हाथों में चिपक रहा है।
तो ये बैटर की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। तो इस तरह से रेडी करने से ये patodi है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगी और खाने से मुंह में घुल जाएगी। तो ये बैटर बन के रेडी है। प्लेट को हमने पहले से ही ग्रीस करके रखी थी, तो फटाफट ये बैटर को हम प्लेट में फैला देंगे। अब स्पैचुला की हेल्प से चारों तरफ उसे फैला लेंगे और ये बैटर ठंडा होगा तुरंत ही सेट हो जाएगा। अगर आपको जल्दबाजी है तो आप रेफ्रिजरेटर में भी रख कर सेट कर सकते हैं। तो अब उसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। 10 से 15 मिनट में ये अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। इसकी कॉर्नर्स भी अलग हो रही है। अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना इजीली उसके पीसेस कट रहे हैं, एकदम इजी और आसानी से ये कट रहे हैं। तो इस तरह से हम इसके स्क्वायर पीसेस काट कर तैयार कर लेंगे। एक बार इस तरह से काट कर एक बड़े चम्मच से पूरा पीसेस आप निकाल सकते हैं। एकदम जेली जैसा टेक्सचर आ रहा है, बिल्कुल भी प्लेट में नहीं चिपका है। तो इसी तरह से हमने सारे पीसेस निकाल लिए हैं। आप आपकी चॉइस के हिसाब से पीसेस को कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बाइट साइज़ के कट कर रही हूँ। अगर आपको बड़ा लगे तो नाइफ़ की हेल्प से उसके दो पार्ट भी कर सकते हैं। अभी उसके ऊपर एक सिंपल सा तड़का लगा लेंगे। तो उसके लिए एक पैन को गर्म करने के लिए रख देंगे और उसके अंदर डालेंगे एक से दो टेबलस्पून तेल। तेल गर्म होते ही उसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच राई। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। राई थोड़ी सी क्रेकल हो जाए इसमें एक चौथाई चम्मच हींग ऐड करेंगे और टू टीस्पून जितना तिल ऐड करेंगे। अब तड़के को मिक्स कर लेंगे और तैयार की हुई patodi डाल देंगे। साथ ही में बारीक कट की हुई धनिया की पत्ती ऐड करेंगे, थोड़ा सा तिल और डाल देंगे और मेरे पास अचार का मसाला है वो मैं ऐड कर रही हूँ और अचार का मसाला नहीं है तो लाल मिर्च का पाउडर ऐड करें, पर अचार मसाला डालने से आपको अलग ही फ्लेवर मिलेगी। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। तड़का अच्छे से हर एक patodi पर लगना चाहिए और गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे। लास्ट में खूब सारा फ्रेश नारियल डालेंगे और बस हमने ये तड़के को मिक्स कर लिया है। तो ये हमारी गरम-गरम सॉफ्ट patodi बन के रेडी है। है ना फ्रेंड्स, एकदम आसान, खाने में भी हेल्थी और टेस्टी। बच्चों के टिफिन बॉक्स में देने के लिए, शाम की छोटी मोटी भूख के लिए या तो फिर हल्का फुल्का डिनर के लिए ये एक बेस्ट ऑप्शन है और एकदम अप्रोप्रिएट रेसिपी है। यदि आज का वीडियो अगर आपको आया है पसंद तो एक स्माइल के साथ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। साथ ही ऐसी और रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को Subscribe करना ना भूलें। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and thanks for watching.